मुझेफर पुर्जिले के बंदरा में पर्तिवंधित मांस के साथ समस्तिपूर का अपाची बाइक सबार्यूबक पकराया जिसके बाद इलाके में आक्रोस बढ़ गया बताया जा रहा है कि बंदरा पर्खंड के हाथा उपी छेतर के तेप्रीज सीवनगर पत में एक पुलिया के पास सुक्रवार की सुबह गरामिनों ने पर्तिवंधित मांस के साथ एक बाइक सबार्यूबक को पकर लिया जिसे बाद में पुलिस के हवाली कर दिया गया गरामिनों का बताना है कि वह यूबक पर्तिवंधित मांस की खरीद विक्री का काम करता है वह वेंडर है छेतर के इलाकों में घूम घूम कर ओडर की अनुसार वह मांस महुचाता है इसकी जानकारी गाउवालों को पहली मिल गई थी जिसके बाद गाउवालों ने सतरकता बढ़ा दी आज सुबह जैसे ही वह बाइक पर पर्तिवंधित मांस का खेप लेकर जा रहा था तब भी गाउवालों ने उसका पीछा किया तेपिरी में पीछा कर उसे पकर लिया गया बाद में हाथा उपी पुलीस के हावाली कर दिया गया, हाथा उपी की पुलीस आवस्य कारवाई की बंदरा में सुरक्षा वेवस्था की पोल खुली है, 24 घंटे के अंदर याद दूसरी घटना हुई है कुरंटाइन सेंटर से फिर पांच परवासी मजदूर भाग गए सरकार की सकते और दावों के बावजूत, बंदरा परखन के कुरंटाइन सेंटरों पर 24 घंटे में परयाप्त सुरक्षा वेवस्था नहीं उपलब्द होने की पोल खुल गए लिहारा कई तरह की सिकायते सामने आ रही है बंदरा परखन मुख्याले के पास एक कुरंटाइन सेंटर से गुरुवार की देर रात कुरंटाइन किये गए पांच परवासी मजदूर चहार दिवारी भांद कर भाग गए जिसके बाद संबंधित गाउं में खलवली मच गई गाउं की लोगों में आक्रोस भरक गया तनाब के महाल हो गए सुरक्षा बेवस्था के दावों की बीच कुरंटाइन सेंटर से पांच परवासीों के घर भागने की इस घटना से परखन परशासन की बेवस्था पर सावालिया निसान खड़ा हो गया है बताय जाता है कि बुधवार की देर रात भी परखन के मुन्नी बेंगरी पंचाथ के कुरंटाइन सेंटर से दो परवासी मजदूर भूत से भय का बहाना बना कर भाग गये थे और इनमें भागे दो लोगों को बंदरा के कुरंटाइन सेंटर पर रखा गया था और इनहीं लोगों ने अपने साथियों को छुरा कर दे रात चाहार दिवारी फांद कर घर वापस भाग गये पंचाद के मुख्या का बताना है कि इस मामले में पूलीस की कारसैल एबंँ आधिकारियों की सहयोग के बिना उसे रिकावट नहीं किया जा सकता कई इलाकों में कुरोना संक्रमन के खौप में परसासनिक अधिकारियों के द्वारा सक्ति के अभा में ग्रामिनों के द्वारा ही अब कई तरह के कदम उठाए जाने लगे हैं ताजा मामला बंदरा परखंड के परसारा पंचाथ से सामने आया है यहां बताया जा रहा है कि वार्ट संक्या 9 की बस्ती में में सोंबार को तीन परवासी मजदूर देर रात कौलकाता से आये थे इन तीनों यूबकों को परिजनों के दोारा घर में छुपा कर रखा गया जानकारी मिलने के बाद गरामिनों के द्वार इसका बिरोध सुरू किया गया तथा उसे कुरंटाइन सेंटर भेजने के मांग की जाने लगी मामले के सुचना परखंड के अधिकारी अबम हथा ओपी के पुलिस को दी गई अधिकारीयों के टीम मौके पर पहुंची भी बाबजूद परजन मानने को तयार नहीं हुए यहाजा बिरोध कर रहा है गरामिनों के साथ गाली गलो जो में बिवात सुरू कर दिया गया इस बात को लेकर गाउं में तनाब है गरामिनों के सिकायट के बाबजूद अधिकारीयों ने इस बात को गंभिरता से नहीं लिया शुक्रबार की सुवा गरामिन नाराज हो गए नराज ग्रामिनों ने सुक्रबार को यहां बांस बल्ला लगा कर सम्मंधित मजदूरों की बस्ती के रास्ते को चारों तरब से रोक दिया साथ में तीनों मजदूर के घरों को भी बांस बल्लों से घिराबंदी कर दी इस बात को लेकर भी सम्मंधित मजदूर के परिजनों के द्वारल लगातर तीखा भी रोध किया जा रहा है गाउं में तनाव का महाल ब्याप्त है, मामले की सुचना अस्थानी अधिकारियों को भी दी गई है प्रभारी भी आया, सब वापस गई, लोग छुपा दिये हैं, हम लोग ढूड रहा है, मिल अभी नहीं रहा है, इसलिए हम लोग ने ये रास्ता चिल कर रहा है बिहार सरकार के पुर्व मंतरी अजीत कुमार ने मुझाफरपुर में मांग किया है कि प्रकार सिग्री किसानों को इनपुट सबसीडी का भुकतान करें, नहीं तो किसान सरक पर उतर कर आंदोलन करेंगे उन्होंने मुझाफरपुर के डादर कफर पूरा एबम कलबारी गाउं में आयूजीत बैठकों के बाद फत्रकारों से बाचित की तथा अपनी बातों को रखा आपदा के मार से जीले के किसान पूरी तरह बदहाल हो गए हैं, लोकडाउन में फसे मजदूर हतास हैं लगाता सरकार के दौरा प्राकिर्टी आपदा से हुए छटी का किसानों को इन्पुट सबसीडी देने की बाद सरकार कर रही है लेकिन रिजल्ट सिफर है, लगता है कि यदि समय रहते, किसानों को राहत नहीं पहुँचा, तो खरीब हसल भी इसवार खतम हो जाएगा लिखमंत्री और राजसरकार और किन्प सरकार से जानना चाहते है, क्या किसान दफन हो जाएंगे, तब उन्हें रहत मिलेगा, तब उन्हें मुआपजा मिलेगा, मजदूर दाने दाने के लिए बिलक रहे हैं लोकडाउन में फसे हैं, कोई देखने वाला नहीं, इसी मामल आया है, चर्चा हुआ है, कि रोजी रोटी नहीं मिलने से मजदूर परिसान है, और पूजी नहीं रहने से किसान बदहाल है, काफी द्रास्ति की स्थिती है, हम आज फिर एक बात सरकार से मांग करना चाहते हैं, क्या किसान मजदूर का दफन होना आपको अच्छा लगेग यदि अच्छा नहीं लगेगा, अगर कल्यान की बात करते हैं, तो समय गमाए बीना, गाओं के किसान मजदूरों को सुरत इंपुट सबसीधी का लाफ दिजिए, और मजदूरों को काम दिजिए